हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में पांच ऐसे स्टॉक लेके आए हुए हैं जो कि Swing trading के लिए काफ़ी बेहतर है। इसमें जस्ट अभी ब्रेकआउट हुआ है, तो ब्रेकआउट के समय में जब पैसा डाला जाता है ना, तो बहुत ही कम समय में अच्छा खासा रिटर्न देता है। जैसे कि दोस्तों, इन सब स्टॉक में अगर अभी आप पैसा डालेंगे तो अगले 20 से 25 दिन के अंदर में आपको 10 से 12 परसेंट का बहुत ही आसानी से रिटर्न दे सकता है, क्योंकि ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक रैली करता है, बोले तो रॉकेट हो जाता है, जिसके वजह से आपको बहुत ही कम समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। दोस्तों, जो स्टॉक हम बताते हैं क्या उसमें टारगेट हिट होते हैं या फिर नहीं, इसको कैसे जांच कर सकते हैं? तो दोस्तों, ये रहा हमारा चैनल और जितने भी स्टॉक में टारगेट हिट होते हैं ना, उसको अपने कम्युनिटी पोस्ट में शेयर कर देते हैं। तो चलिए अपने कम्युनिटी पोस्ट को यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए कितने सारे स्टॉक में दोस्तों टारगेट हिट हुए हैं। तो जो भी टारगेट हिट होते हैं उसको कम्युनिटी पोस्ट में शेयर करते हैं। तो एक बार हमारे चैनल के कम्युनिटी पोस्ट को ज़रूर विजिट कर लीजिएगा, जिससे आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ, बताए गए स्टॉक में टारगेट हिट होते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं अपने स्टॉक के ऊपर कि कौन से स्टॉक है जिसमें अगला टारगेट हिट होने वाला है, जिसमें हम अपने पैसे डाल के अपने पैसे पे कुछ रिटर्न कमा सकते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हम लोगों का पहला स्टॉक नाइका। इसमें किस तरीके का पैटर्न बन रहा है, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि बहुत ही अच्छे तरीके का यहाँ पे रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस को कल के दिन में सन शुक्रवार के दिन यहाँ पे ब्रेकआउट किया है और ब्रेकआउट दोस्तों बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ किया है। तो जब अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट होता है ना, तो वो रियल ब्रेकआउट माना जाता है। इसके बाद प्राइस काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा और अपने टारगेट 212 को बहुत ही आसानी से हिट कर सकता है। लेकिन दोस्तों, अगर प्राइस इतना तेज़ी से ऊपर नहीं गया तो हो सकता है नीचे आएगा, तो नीचे आएगा तो यहाँ पे हम लोगों का एसएल रहेगा एक सौ इक्यावन पे, ताकि अगर प्राइस नीचे आए तो कम से कम नुकसान हो, इसीलिए एसएल लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम लोग का एसएल हो जाएगा एक सौ इक्यावन पे और 212 पे हम लोगों का टारगेट रहेगा। तो ये रहा हम लोग का पहला स्टॉक। चलते हैं अपने दूसरे स्टॉक की ओर। तो दोस्तों, ये है हम लोगों का दूसरा स्टॉक और इसमें भी सेम पैटर्न बन रहा है, अपने रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करने वाला है। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्रेकआउट अभी नहीं दिया है। जैसे ही यहाँ पे कोई कैंडल इसको ब्रेक कर देगा वैसे ही हम लोगों को एंट्री नहीं करना है। तो एंट्री कब करना है, जो कैंडल ब्रेकआउट करेगा इसके बाद अगला जो भी कैंडल बनाएगा उस कैंडल पे एंट्री करना है। कब करना है, जो कैंडल ब्रेकआउट करेगा उसमें एंट्री नहीं करना है, उसके अगले दिन कोई भी कैंडल इसके हाई को ब्रेक कर देगा उस समय हम लोगों को एंट्री कर जाना है। एसएल कहाँ पे होगा, 380 पे हम लोगों का एसएल होगा, टारगेट 500 होगा। स्टॉक का नाम है बीपीसीएल। तो चलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट स्टॉक की ओर, जो कि है अल्कीम।
तो इसमें किस तरीके का पैटर्न बन रहा है? इसमें दोस्तों दूसरा पैटर्न है राउंडिंग बॉटम पैटर्न। ये रहा rounding bottom pattern, Alkem stock का नाम है। इसमें दोस्तों प्राइस काफ़ी तेज़ी से ऊपर जा रहा है ब्रेकआउट देने के बाद, लेकिन अब ये नीचे आएगा। नीचे कैसे आएगा ये हमें कैसे पता? दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे वॉल्यूम कम होता जा रहा है, वॉल्यूम का ग्राफ नीचे आ रहा है। तो वॉल्यूम नीचे आ रहा है इसका मतलब प्राइस को इंटरेस्ट नहीं है, अब ऊपर जाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, तो प्राइस अब नीचे आएगा। तो अब यहाँ से प्राइस हो सकता है सोमवार के बाद, सोमवार, मंगलवार, बुधवार ऐसे कर कर के धीरे धीरे नीचे आएगा। और नीचे जब आ जाएगा तो यहाँ पे कोई एक बुलिश कैंडल बनाएगा, जैसे कि हैमर बनाएगा, ड्रैगन फ्लाई डोजी बनाएगा, या फिर कोई भी बुलिश कैंडल बनाएगा और उसके बाद फिर काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाएगा। तो आपको इसमें एंट्री कब करना है? तो अभी आपको इसमें एंट्री नहीं करना है, वेट करना है प्राइस को नीचे आने का। जब प्राइस यहाँ पे नीचे आ जाएगा और बुलिश कैंडल बना देगा, उसके अगले दिन एंट्री करना है। यहाँ पे प्राइस आ जाएगा, उसके बाद बुलिश कैंडल बनाएगा, तो बुलिश कैंडल बना देने के बाद अगले दिन आपको एंट्री करना है। और यहाँ पे जब आप एंट्री करेंगे ना तो एसएल देखिए कितना ज़्यादा छोटा हो जाएगा, बयालीस सौ पे एसएल रहेगा, लेकिन आपका बहुत ही ज़्यादा छोटा एसएल हो जाएगा और टारगेट काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, क्योंकि आप नीचे में बाई करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पे profit हो सकता है। तो चलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट स्टॉक की ओर, जो कि है नेटवर्क 18। ये रहा नेटवर्क 18 और इसमें भी अपने रेजिस्टेंस लाइन का ब्रेकआउट कर चुका है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ब्रेकआउट हो चुका है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ पता चल रहा है कि प्राइस अब फिर नीचे आएगा। नीचे कैसे आएगा? क्योंकि यहाँ पे बुलिश नहीं बियरिश कैंडल बनाया है, रेड कलर में है और ऊपर में वीक इतना ज़्यादा है, जिसको शैडो भी बोला जाता है, शैडो इतना ज़्यादा है, इसका मतलब प्राइस नीचे आएगा, बियरिश कैंडल बना है। और वॉल्यूम भी देख सकते हैं, वॉल्यूम भी घट रहा है, जिससे पता चलता है कि प्राइस अब नीचे आएगा रीटेस्ट करने। तो रीटेस्ट करेगा तो उसके बाद यहाँ पे जब कोई बुलिश कैंडल बनाएगा उस दिन आपको एंट्री नहीं करना है। बुलिश कैंडल बना देने के बाद उसके अगले दिन आपको एंट्री कर जाना है। तो चलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट स्टॉक की ओर, जो कि आज का लास्ट स्टॉक है। इसमें दोस्तों राउंडिंग बॉटम टाइप का पैटर्न बना है, राउंडिंग बॉटम टाइप का पैटर्न बनाया है। स्टॉक का नाम है O N G C, oil natural gas corporation. Rounding bottom pattern बनाया है, यहाँ पे जिगजग जिगजग किया और ब्रेकआउट किया, और ब्रेकआउट करने के बाद दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे प्राइस नीचे आ रहा है। यहाँ पे देखिए नीचे आ रहा है और नीचे आ रहा है ना तो प्राइस यहाँ तक आएगा अपने सपोर्ट पे, और सपोर्ट पे कोई बुलिश कैंडल बनाएगा। बुलिश कैंडल बनाने के बाद अगले दिन आपको एंट्री करना है और उसके बाद एसएल यहाँ रहेगा हम लोग का 179 पे एसएल रहेगा, टारगेट रहेगा 250 पे। तो जितने सारे स्टॉक बताए हैं ना सब में आप एंट्री कर सकते, एंट्री का कंडीशन जो बताया है फॉलो करते हुए, और फिर हमेशा ही एसएल को ध्यान दीजिएगा, एसएल हमेशा लगा के ही आपको एंट्री करना है।
क्योंकि ऊपर जाएगा तो आपको profit होगा, प्राइस ऊपर जाएगा तो profit होगा, लेकिन भरोसा थोड़ी है कि ऊपर ही जाएगा। ये तो हम प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं, मतलब ये हम संभावना है कि ऊपर जाएगा, लेकिन दोस्तों अगर गलती से नीचे आएगा तो हम लोग का लॉस होने लगेगा। तो लॉस कम से कम हो इसलिए एसएल लगाया जाता है। तो आपको एसएल हमेशा लगा के ही ट्रेड करना है ताकि कम से कम नुकसान हो, और टारगेट तो पता ही है, टारगेट जब जाएगा आपको उस समय बुक कर लेना है। तो दोस्तों ये रहे आज के पांच स्टॉक जिसमें आप अभी पैसा डालेंगे बताए गए कंडीशन के हिसाब से, तो अगले एक महीने के अंदर में आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि पांचों स्टॉक का एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। हम स्विंग के लिए भी वीडियो बनाते हैं और इंट्राडे का भी वीडियो बनाते हैं कि अगले दिन कौन से स्टॉक में मूवमेंट आने वाले हैं। और एक बार हमारे कम्युनिटी टैब को ज़रूर विजिट कीजिएगा चैनल पे जाके कि कितने सारे स्टॉक में टारगेट हिट हुए हैं, जिससे आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा आगे स्टॉक में ट्रेड करने के लिए। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।